आज हम बनाने जा रहे हैं लसून और करेले का चटपटा आचार आप इससे बना कर साल भर भी स्टोर करके रख सकते हो बिना किसी जंजट के एकदम सिंपल तरीके से आज़म करेले का आचार बनाएंगे खाने में बिल्कुल भी कड़वा नहीं लगेगा और बहुत बड़ी आचार बनके तियार होगा तो चली फटापट से आज की रेसिपी बनाना स्टार करते हैं आचार बनाने के लिए यहां मैंने इस तरीके से पतले और नरम बाले आधा किलो करेले लिये हैं और साथ ही यहां पर मैंने तीन गठाने लहसुन के लिए हैं सबसे पहले यहां पर मैंने करेले को अच्छे से दोकर सूखे कपड़े से पोच लिया है और यह देखे इस तरीके से गोल गोल टुकडो में कट कर लिया है और लहसुन को भी हमने छील लिया है और ये देखे करेले के अंदर जो इस तरीके से कड़क वाले बीज होते है ना उनको हमने अलग कर दिया है चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि अचार बनाने के लिए हमने कौन-कौन से मसाले लिये है मसालों में यहाँ पर मैंने 200 ग्राम राई दाल ले लिया है दो टेबल स्पून सोफ है सोफ को हमने दरदरा कूट लिया है साबुत धनिया है इसको भी हमने दरदरा कूट लिया है एक टेबल स्पून अमचूर पाउडर आधा टेबल स्पून मेथी दाना लिया है लाल मिर्स पाउडर, हल्दी पाउडर और नमक लिया है 15-20 नक यहापर मैंने काली मिर्च की दानी लिये है और अचार बनाने के लिए यहाँ हम सरसो का तेल लेंगे तो चलिए अब हम गेस की तरफ चलते हैं सबसे पहले हम एक कप सरसो के तेल खुए निकल तक घरम कोड़ने के दूबर एक कटे भुए में लिए वाज गाया admit मेरे warrior द दो से मारा देल करेंगे तो करके तयो यहाँ अची एक कप तेल का युज़ु अम भाद में करेंगे और पास में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना ना भूले जिससे मेरी हर आनेवले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे यह दिखें यहाँ पर मैंने 2-3 मिनट तक हाई फ्लेम पर करेले के टुकड़ को इस तरीके से फ्राइ कर लिया है और यह दिखें इनका कलर भी हलका सडार को हो गया है और यह सोफ्ट भी हो गया है तले हुए करेले यह दिखें इस तरीके से अब हम एक बरतन में निकाल लेंगे और इसे तेल में लहसुन को भी फ्राइ कर लेंगे लहसुन को हम हलका golden color आने तक फ्राइ करेंगे यहाँ पर मैंने लहसुन की तीन गठाने लिए है यदि आप चार में लहसुन का strong flavor पसंद करते हो तो आप 4-5 गठान भी ले सकते हो और यदि आप लहसुन नहीं खाते तो आप इसे बिना लहसुन के भी बना सकते हो यदि यहाँ पर मैंने लहसुन को भी अच्छे से फ्राइ कर गए एक प्लेट में निकाल लिया है अब हम इसे भी तले हुए करेलों में मिक्स कर देंगे चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं यह दिखी तेल पहले से ही अच्छा गरम था यहाँ मैंने कड़ाई को गेस से नीचे उताल लिया है अब हम इसमे एट करेंगे आधा टेबल स्पून मेथी दाना आधा टेबल स्पून हींग पाउडर और साबुत धनिया दरदरा कुटा हुआ सबसे पहले हम इस तरीके से जो भी खड़े मसाले है ना उनको अच्छे से फ्राई करेंगे अब हम इसमे एट करेंगे दरदरी कुटी हुई सोप और इसे भी हम अच्छे से प्राई कर लेंगे अब हम इसमे एट करेंगे हल्दी पाउडर यह दिखिए हल्दी पाउडर को इस तरीके से गरम गरम तेल में डालने से कितना अच्छा कलर आया है लाल मिर्च पाउडर एट करेंगे और अच्छे से मिला लेंगे यहां पर मैंने तीन टेबल स्पून डाल मिच पाउडर लिया है मिर्चे की मात्रा आप अपने हिसाब से कम्या जादा भी कर सकते हो अब हम इसमे इट करेंगे राई दाल और इसे भी हम मसालों में अच्छे से मिक्स कर देंगे यहां पर हमने सारे मसालों को तेल में अच्छे से फ्राई किया है और मसालों से बहुत अच्छे खुश्बू आ रही है लास्ट में अब हम इसमें इट करेंगे नमक और अमचूर पाउडर हम जूर पाउडर एट करने से करे ले के अचार में हलकी से खटास भी आती है और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है अब हम इसमें तलेव निकरे ले और लसुन एट करके अच्छे से मिक्स कर देंगे अच्छा बनाते समय हमें ध्यान रखना ही कि जब भी हम कोई सा बरतन ले वो पूरे तरीके से सुखा होना चाहिए बचे हुए 1 कप तेल को भी हम अच्छे से दुआ निकलने तक गरम कर लेंगे और गरम गरम तेल को ये देखिए इस तरीके से हम अचार में मिला देंगे और हाँ एक बात का जुरूर ध्यान रखे यदि हमें लंबे समय तक अचार को स्टोर करना है तो अचार पुरे तरीके से तेल में टूपा हुआ होना चाहिए देल को भी हम अचार में अच्छे से मिक्स कर देंगी और अचार को थंडा होने के लिए रख देंगे जब भी हम कुईसा शार बनाते हैं तो वो दो से तीन दीन बाद खाने में अच्छा लगता है पर आज जो अचार बनाया है वो hand to hand खाने में भी बहुत अच्छा लगेगा यह देखिए आचार पुरे तरी के से ठंडा हो गया है अब हम इसको एक काच के बनने में भल लेते हैं एक बार आप इससे जरूर ट्राइ करके देखिए बहुत बड़ी आचार बन के तियार होता है और जो लोग करेले पसंद नहीं करते हैं वो भी आचार को बहुत शोक से घाएंगे तो आज की रेसिप आपको कैसे लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताइए वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तब फिर मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रेसिप के साथ में